हेलो व्यूअर्स, एकदम से अगर पिज़्ज़ा खाने का मन हो जाए या बच्चे आपसे पिज़्ज़ा खाने की ज़िद करने लगे तो ऐसे में क्या करें। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए street style cheesy mayo sandwich, जो देगी बिल्कुल पिज़्ज़ा का फ्लेवर और साथ ही साथ ये बनती है बहुत कम टाइम में और बच्चों के साथ साथ ये बड़ों को बहुत पसंद आती है। तो सबसे पहले इसकी फिलिंग को कैसे बनाया जाता है उसे देख लेते हैं। सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें डालेंगे आधा कप स्वीट कॉर्न और आधा कप ही इसमें बारीक कटी हुई प्याज को ले लेंगे और आधा कप ही इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई और एक चम्मच बारीक कटी हुई इसमें हरी मिर्ची डालेंगे, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और इसमें अब डालेंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स और एक चम्मच ही इसमें हम ऑरिगेनो डाल देंगे, या आप मिक्स हर्ब का भी यूज़ कर सकते हैं। और एक चौथाई इसमें डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। और इस sandwich को क्रीमी बनाने के लिए अब हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच मेयोनीज़ के। आप यहाँ पर ज़्यादा मेयोनीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, जितनी भी आपको पसंद हो। हमें यहाँ पर इतनी मेयोनीज़ डालनी है कि हमारी जो सब्जियाँ हैं वो अच्छी से मेयोनी में कोट हो जाएं। और सबसे आखिर में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि मेयोनीज़ में भी हल्का नमक होता है। और अब अच्छे से इन सब्जियों को मिक्स कर लेंगे। तो सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो यहाँ पर हमारी ये sandwich की टॉपिंग तो तैयार हो गई है। तो अब इसे एक साइड रख देते हैं। और अब इस sandwich के लिए बनाएंगे हम गार्लिक बटर। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है और इसमें ले लेंगे दो से तीन चम्मच भरकर बटर। तो मैंने यहाँ पर रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ बटर लिया है, आप बटर को मेल्ट करके भी ले सकते हैं। और अब मैंने इसमें डाला है एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। आप यहाँ पर इसे ग्रेट करके भी ले सकते हैं। और एक चम्मच के करीबन ही बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ हमारा ये गार्लिक बटर बनकर तैयार है। तो अब अपनी sandwich बना लेते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने एक वाइट ब्रेड ली है, आप यहाँ पर कोई सी भी ब्रेड ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और अब हम जो हमने सब्जियों के साथ और मेयोनीज़ के साथ एक टॉपिंग बनाकर तैयार की थी, अब उसे हम इस ब्रेड पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो अच्छे से इस पर इवनली हम अपनी जो टॉपिंग बनाई है उसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और अब इस ब्रेड के ऊपर हम चीज़ ग्रेट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस ग्रेटर के ऊपर हल्का सा बटर लगा लिया है, जिससे इसके ऊपर चीज़ बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। दोस्तों आप यहाँ पर मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास अभी ये नॉर्मल चीज़ है, प्रोसेस चीज़ है, इसी को इस पर ग्रेट करके डालेंगे। मैंने चीज़ को पूरे ब्रेड पर अच्छे से ग्रेट कर दिया है। तो अब इस पर डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और मिक्स हर्ब या फिर ऑर्गेनो पाउडर। तो हमारे यहाँ पर ये टॉपिंग के साथ ये ब्रेड तैयार है। अब इस ब्रेड को एक साइड पर रख देंगे और हम यहाँ पर दूसरी ब्रेड लेंगे और इसके ऊपर भी चीज़ को अच्छे से ग्रेट कर देंगे।
और उसके बाद डालेंगे हम इसमें चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी मिक्स हर्ब या फिर ऑर्गेनो। अब हम अपनी पहली वाली ब्रेड को इसके ऊपर शिफ्ट कर देंगे और अब तीसरी प्लेन ब्रेड से इसे कवर करते हुए इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और इस पैन में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गार्लिक बटर। अच्छे से पैन में इसे स्प्रेड कर देंगे और अपनी ब्रेड को रख देंगे। दोस्तों, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, इसे आगे कैसे बनाना है वो प्लीज़ ज़रूर देखें। तो दोस्तों, sandwich को हम यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से सेकेंगे और जो हमारी ऊपर की ब्रेड है उस पर भी अच्छे से गार्लिक बटर को स्प्रेड कर देंगे। तो मीडियम फ्लेम पर ये अच्छे से क्रिस्पी हो गई है और आराम आराम से इसे संभलते हुए इस ब्रेड को अच्छे से पलट देंगे। दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही हम ब्रेड को पलटेंगे हमें यहाँ पर गैस बंद करनी है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो गैस के बंद करने के बाद ही ब्रेड की जो हमारी जो लेयर है वो जो अच्छी तरीके से पूरे से सिक चुकी है, क्रिस्पी हो गई है। अब इसके ऊपर मेयो और वेजिटेबल का जो हमने टॉपिंग बनाकर तैयार की है उसे इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो इस पर मेयो वेज के टॉपिंग के स्प्रेड करने से पहले आप इस पर पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं। और अब इस ब्रेड के ऊपर मैंने लगाई है यहाँ पर एक चीज़ स्लाइस। आप यहाँ पर मोज़रेला चीज़ के क्यूब्स भी डाल सकते हैं। और अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा इटालियन हर्ब। और अब इस पैन में एक चम्मच मैं पानी डाल रही हूँ साइड्स में, जिससे कि ये जो हमारी ब्रेड है और जो इसके अंदर चीज़ है वो बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाए और हमारी ब्रेड बिल्कुल भी जले ना। जो पानी है थोड़ा सा वेपर बनाएगा और हमारी जो चीज़ है वो इजीली मेल्ट हो जाएगी। तो लो फ्लेम पर इसे 30 से 40 सेकंड के लिए इसे ढककर पकाएंगे, जिससे कि जो हमारी चीज़ है या जितनी भी हमने चीज़ इस ब्रेड में इस्तेमाल की है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो जाए। और ये देखिए हमारी पूरी sandwich बनकर तैयार हो गई है और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनी है। आप इसे मेयो चीज़ sandwich कहिए या फिर Pizza Sandwich कहिए, जो भी आपका मन करे, लेकिन इसे बनाइएगा ज़रूर, ये बहुत टेस्टी बनती है। जितनी ये बच्चों को पसंद आती है उतनी बड़ों को भी पसंद आती है। आप इसे अपनी पार्टी स्नैक बनाइए या फिर छोटी-मोटी भूख में बनाइए।